Welcome to Navankur Digi Lessons. Navankur Digi Lessons में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे class 10 MP board lesson 5 the sneeze. The sneeze means छींक। Writer Anton Chekhov. Sneeze एक सामान्य प्रक्रिया है। About the lesson. Are you in the habit of worrying about small things? What is that worries you often? Do you have worries that never go away? What do you do when you are worried too much about small things? Do your worries sometimes get on your nerves? Here is an interesting story of a man who is truly worried about something. क्या आप छोटी-छोटी चीज़ों के बारे में चिंता करने की आदत रखते हो? वह कौन सी चीज़ है जो आपको अधिक चिंता देती है? क्या तुम चिंताओं से कभी मुक्त नहीं हो पाते हो? जब आप छोटी-छोटी चीज़ों के बारे में सोचते हो, चिंतित होते हो, तो क्या करते हो? क्या चिंताएं कभी तुम्हारे दिमाग में तनाव उत्पन्न करती हैं? यहाँ पर हम एक ऐसे व्यक्ति की स्टोरी पढ़ेंगे, ऐसे व्यक्ति की यह एक विलक्षण कहानी है जो किसी छोटी सी चीज़ को करने से बहुत अधिक चिंतित हुआ और अंततः उसकी मृत्यु हो गई। चैप्टर स्टार्ट करते हैं। One beautiful evening, Ivan Chervyakov, a minor official, was sitting in the famous opera, watching famous opera. As he sat there, he felt extremely relaxed and happy, but suddenly his face grew wrinkled, his eyes rolled, and he held his breath. He took off his glasses, bent forward, and achoo, he sneezed. एक बहुत सुहानी शाम थी, बहुत सुंदर शाम थी। इवान चेरवियाकोव, जो इस कहानी का प्रमुख पात्र है, एक माइनर ऑफिशियल, छोटा सा अधिकारी था। Sitting in the opera house, opera house नाटक गृह जिसे हम कहते हैं, वहाँ पर बैठकर एक बहुत ही प्रसिद्ध नाटक देख रहा था। As he sat there, जब वह वहाँ बैठा था, he felt extremely, अत्यंत रिलैक्स्ड, बहुत ज़्यादा आराम का अनुभव कर रहा था, एंड हैप्पी, बहुत खुश था। बट सडनली, अचानक से, his face grew wrinkled, उसके चेहरे पर झुर्रियाँ निकल आईं।
His eyes rolled, उसकी आंखें घूम गईं। And he held his breath, उसकी सांस कुछ टाइम के लिए थम गई। He took off his glasses, उसने अपना चश्मा उतार लिया। बेंड फॉरवर्ड, वह आगे झुका। एंड हाचू, और उसको छींक आई, मतलब उसने छींका, जो एक सामान्य प्रक्रिया है जो सभी के साथ होती है। Next paragraph. Now sneezing is not prohibited, अब छींक पर कोई रोकथाम तो है नहीं। प्रोहिबिटेड मीन्स रोकथाम करना। टू एनी वन, किसी का भी। पीसेंट Sneeze, किसान छींकते हैं। And chief of police Sneeze, जो पुलिस का अधिकारी होता है वह भी छींकता है। एंड इवन पॉलिटिशियन Sneeze, और जो राजनीतिक अधिकारी होते हैं वो भी छींकते हैं। एवरीवन Sneeze, सभी छींकते हैं। Naturally Chervyakov did not feel embarrassed, तो प्राकृतिक रूप से चेरवियाकोव को फील नहीं हुआ कुछ भी कि उसने कोई गलत काम किया है, एम्बरास्ड शर्मिंदा नहीं हुआ। And what he had done, कि उसने क्या किया है। He wiped his nose, उसने अपनी नाक साफ की, विथ his handkerchief, अपने रुमाल के साथ, and glanced about him politely to make sure that he had not disturbed anyone by his sneezing. और उसने आराम से विनम्रतापूर्वक अपने चारों तरफ घूमकर देखा कि उसके छींकने से कोई भी व्यक्ति डिस्टर्ब तो नहीं हुआ। And then he felt deeply ashamed, लेकिन वह तभी शर्मिंदा हुआ। ही सा, उसने देखा, that an old man who was sitting in front of him was painfully wiping. उसके आगे ही एक बूढ़ा व्यक्ति बैठा है जो कि पेनफुली मतलब गुस्से के साथ या दर्द के साथ वाइपिंग पोंछ रहा है। His bald spot, अपना गंजा sir, and the back of his neck, और गर्दन के पीछे का हिस्सा, विथ his glove, अपने ग्लव से, एंड म्यूटरिंग, और कुछ कुछ कह रहा है। म्यूटरिंग समथिंग मतलब धीरे से कुछ भी बड़बड़ाना। He was, वह था, चेरवियाकोव रिकॉग्नाइज, चेरवियाकोव ने उसको पहचाना। General Bryzgalov of the department of highways, वो थे general Bryzgalov, highways of department. वह मुख्य सड़कों के विभाग का जनरल ब्रिजालोव था, department of highways. Next paragraph. Chervyakov, he is not my chief, but still it is awkward, I must apologize.
अब चेरवियाकोव ने सोचा, he is not my chief, वह मेरी अधिकारी नहीं है, but still it is a awkward, लेकिन यह अपमानजनक है। I must apologise, मुझे उनसे माफ़ी मांगना चाहिए, क्षमा मांगना चाहिए। Chervyakov cleared his throat, shifted himself forward and whispered in the general's ear, I beg your pardon, your excellency, sneezed on you, I accidentally, never mind, never mind, for heaven's sake, excuse me, I didn't mean to. Oh, sit down please, let me listen to what is being said. Chervyakov ने अपना गला साफ किया, cleared his throat, shifted himself forward और अपने आप को थोड़ा आगे शिफ्ट किया और जनरल के कानों में धीरे से कहा, आई बैग योर पार्डन, मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ श्रीमान, मैंने आप पर छींका, मैं दुर्घटना से। अपना सेंटेंस उसने कंप्लीट नहीं कर पाया और जो जनरल थे उन्होंने कहा, नेवर माइंड, नेवर माइंड, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। इसके बाद भी वह आगे बोला, फॉर हेवन सेक मीन्स भगवान के लिए मुझे माफ़ कीजिए, मैं sentence not complete, I didn't mean to, मेरा यह मतलब नहीं था। तो जनरल थोड़ा गुस्से में आ जाते हैं और कहते हैं, ओ सिट डाउन प्लीज़, बैठ जाओ, let me listen, मुझे सुनने दो, what is being said, कि वहाँ पर क्या कहा जा रहा है। चेरवियाकोव माफ़ी मांगना चाहता था, उसने माफ़ी मांग ली और जनरल ने भी कह दिया था नेवर माइंड, नेवर माइंड। आगे देखते हैं। Chervyakov was terribly confused. He smiled idiotically and began watching the opera again. Chervyakov बहुत भ्रमित था, वह मूर्खता से मुस्कुराया और फिर से ओपेरा देखने लगा, फिर से वह नाटक देखने लगा। He looked at the stage, उसने स्टेज की ओर देखा पर अच्छा महसूस नहीं किया। चिंता उसे सता रही थी। अगली विश्रांति पर वह जनरल ब्रिजालोव के पास गया और धीमे स्वर में कहा, श्रीमान आप पर छींका, क्षमा करिए, आप देखते हैं मैंने इसे इसलिए नहीं किया। ओ इनफ ऑफ that, ओ बहुत हो गया। I had already forgotten, मैं उसको पूरी तरह भूल चुका हूँ और आप उसी बात को दोहराए जा रहे हैं। अपने नीचे के होंठ को सिकोड़ते हुए जनरल ने कहा। ट्विचिंग his lower lip मतलब नीचे के होंठ को सिकोड़ना। इम्पेशेंसली मतलब अब उसे वह धैर्य नहीं रहा था।
Next paragraph. He says he has forgotten it, but there is malice in his eyes, thought Chervyakov, glancing at the general. वह कहता है वह उसे भूल गया है। फॉरगोटन भूलना, but there is malice, malice मतलब शंका में होना या गुस्से में होना। इन his eyes, उसकी आंखों में गुस्सा है। थॉट चेरवियाकॉफ, चेरवियाकॉफ ने सोचा। Glancing at the general suspiciously, he won't even speak. वह बोलेगा भी नहीं। मुझे उसे स्पष्ट करना चाहिए कि मैंने जानबूझकर यह नहीं किया है। That sneezing is law of natural of else he might think I was spitting. If he doesn't think so now he will later. छींक प्रकृति का नियम है, अन्यथा वह सोचेगा कि मैं थूक रहा था। अभी भले ही वह यह ना सोचता हो, पर बाद में सोच सकता है। On reaching home, Chervyakov told his wife about the incident. घर पहुंचने पर चेरवियाकॉफ ने यह घटना अपनी पत्नी को बताई। वह पहले तो चिंतित हुई जब उसने जाना। She was alarmed at first, मतलब चिंतित होना। But she, but when she learned that Bryzgalov was not her husband chief, लेकिन जब उसने सोचा कि ब्रिज़ालोव उसके हस्बैंड के चीफ नहीं है, she felt reassured, तो वह निश्चिंत हो गई। रीअश्योर्ड मतलब निश्चिंत होना। Still you must go and apologize, she said. He might think you don't know how to behave in society. फिर भी उसने कहा कि तुम्हें वहाँ जाना चाहिए, उनसे क्षमा मांगना चाहिए। अपोलोगाइज क्षमा मांगना, क्षमा मांगना चाहिए। वह यह सोच सकता है कि तुम्हें समाज में व्यवहार करना नहीं आता, उसकी पत्नी ने कहा। That's just it, हाँ यही बात है। सेड चेरवियाकॉफ, चेरवियाकॉफ ने कहा। I have apologized, मैंने माफ़ी मांगी, बट किंतु ही एक्टेड सो क्यूरियसली, उसने बहुत ही अजीब तरह का व्यवहार किया। क्यूरियसली मतलब निर्दयतापूर्वक या अजीब तरह का। उसने कोई समझदारी की बात नहीं की। He didn't say anything sensible, उसने कोई समझदारी की बात नहीं की या उसने कोई भी सेंस से हित बात नहीं की। But then there was no time for conversation, पर बातचीत का समय वहाँ था ही नहीं।
Next paragraph. The following day Smerdyakov shaved, wore his new uniform and went to Bryzgalov office to explain things to him. In the general's reception room there was a large crowd of petitioners sitting at a large table. In the center of the room was the general, who had already begun his reception after he had interrogated several of the petitioners. The general raised his eyes to Smerdyakov. Petitioner means आवेदक। The following day, अगले दिन सेर्वियोकॉफ ने सेव किया, अपनी नई यूनिफॉर्म पहनी and went to Bryzgalov office और उसके ऑफिस गया एक्सप्लेन करने के लिए, उन बातों को स्पष्ट करने के लिए गया। In the general reception room, general के स्वागत कक्ष में, रिसेप्शन रूम स्वागत कक्ष, there was a large crowd, बहुत ज़्यादा भीड़ थी पिटिशनर्स आवेदक की, sitting at a large table in the centre of room. कमरे के ठीक केंद्र में, बीच में एक बड़े टेबल पर जनरल बैठे थे। कई आवेदनकर्ताओं से, निवेदनकर्ताओं से वो पूछताछ कर रहे थे और उसके बाद उनकी नज़र सेर्वियोकॉफ पर पड़ी। The general raised his eyes. Smerdyakov ने, सेर्वियोकॉफ को जनरल ने देखा और सेर्वियोकॉफ ने बोलना शुरू किया, Yesterday at the opera house, कल ओपेरा हाउस में, if you remember, यदि श्रीमान जी आपको याद हो, your excellency श्रीमान जी, the little official began, उस छोटे अधिकारी ने शुरू किया बोलना ही, मैंने छींका, एक्सीडेंटली दुर्घटनावश, स्पैटेड ऑन you, छींटे आप पर पड़े, एक्सक्यूज क्षमा। सेंटेंस सेर्वियोकॉफ कंप्लीट नहीं कर पाता और जनरल उसको जोर से बोलते हैं, you were you are talking about the same thing, फिर तुम वही बात कर रहे हो, कितनी मूर्खता की बात है, what nonsense, कितनी मूर्खता की बात है। What can I do for you, मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ। Smerdyakov turned pale, he won't speak to me, he said to himself, that means he is angry, I must explain the whole thing to him. Smerdyakov डर से पीला पड़ गया, टर्न्ड पेल मीन्स पीला पड़ गया। He won't speak to me, वह मुझसे बात नहीं करेगा। He said to himself, उसने अपने आप से कहा, इसका मतलब है कि वह क्रोधित है, मुझे पूरी बात इन्हें साफ करनी होगी। अभी तक वो दो बार उसको एक्सप्लेन कर चुका है, लेकिन उसके मन में बहुत ज़्यादा टेंशन है, चिंता है कि उसने कुछ गलत काम किया है, तो वह फिर से उसे एक्सप्लेन करना चाहता है। Next paragraph.
When the general had finished his interview with the last petitioner and was leaving, Smerdyakov stepped up to him and murmured, Your Excellency, if I dare to trouble you, it is only I can assure you from a feeling of repentance. I did not sneeze on purpose. Your Excellency must know that. जब जनरल ने अपने अंतिम आवेदक से साक्षात्कार समाप्त किया और जाने को हुआ, सेर्वियाकोव उनके पास आया और धीमे स्वर में बोला, श्रीमान, यदि मैंने आपको कष्ट देने का साहस किया, वह केवल मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ और मैं पछतावे की भावना रखता हूँ, मैं पछता रहा हूँ, मैंने जानबूझकर यह नहीं किया है, आपको मालूम होना चाहिए। और सेंटेंस उसका कंप्लीट नहीं हो पाता है। The general made a fearful face. अब इतनी बात सुनकर जनरल बहुत गुस्सा वाला फेस बनाता है, डरावना फेस बनाता है, fearful. And waved his hand in despair, और अपना हाथ निराशा में उठाता है, हिलाता है। You are simply joking, तुम सिर्फ मेरा मजाक उड़ा रहे हो, मजाक कर रहे हो मुझसे। और यह कहकर दरवाजे के पीछे से गायब हो जाता है, मतलब दरवाजे के पीछे चला जाता है, डिसअपियरिंग, गायब हो जाता है। He says I am joking, वह कहता है मैं मजाक कर रहा हूँ। थॉट सेर्वियाकोव, सेर्वियाकोव ने सोचा। But there is no joke, पर इसमें मजाक बिल्कुल नहीं है। That at all, he is general, वह जनरल हैं। एंड he can't understand, वह मुझे समझ नहीं पा रहे हैं कि मेरे सरीखा एक सामान्य व्यक्ति उनसे मजाक कैसे कर सकता है। कॉमन मैन लाइक मी, मेरे जैसा एक कॉमन व्यक्ति उनसे मजाक कैसे कर सकता है। I am not going to beg that man's pardon again, मैं अब उससे फिर से क्षमा नहीं मांगूँगा, मैं एक पत्र लिखूँगा। But I will not come here again, पर अब मैं यहाँ नहीं आऊँगा। मतलब इतनी बार माफ़ी मांगने के बाद भी उसको शांति नहीं मिली, वह छोटी चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा टेंशन में है और अब वह उसे पत्र भी लिखना चाहता है। He can't understand what a man like me he is going through. I am not going to beg that man's pardon again. I will write him a letter, but I will not come here again. तो वह खुद से बात करता है कि मैं अब यहाँ नहीं आऊँगा, मैं एक पत्र लिखूँगा। Smerdyakov could not stop thinking about The incident as he walked homewards. He did not write that letter to the general. He thought and thought, but could not think of anything to write. He decided to go back to the general the following day and explain everything in person. Smerdyakov अब घर जाता है तो घर जाते वक्त भी वह इस घटना के बारे में अपने को सोचने से नहीं रोक सका। उस घटना को सोचता रहता है। उसने जनरल को पत्र नहीं लिखा। उसने बहुत सोचा, पर लिखना क्या, वह यह ना सोच पाया। उसने फिर से जनरल के पास अगले दिन जाने की सोचा और हर चीज़ व्यक्तिगत रूप से स्पष्ट करने का निश्चय किया। मतलब एक दिन तो वो आ ही चुका था, अब वो अगले दिन भी नेक्स्ट डे जनरल के पास जाने का सोचता है और वो जाता है और उनसे कहता है, I came yesterday, मैं कल यहाँ आया, एंड ट्रबल्ड your excellency, श्रीमान जी को कष्ट हुआ। ही मम्बल्ड, वो हकलाता है उनसे बात करने में, मम्बल्ड हकलाना। As he faced the general, जब वह जनरल के सामने आया तो वो हकलाने लगा। But not with the idea of joking. As he faced the general, as your excellency, मेरा कोई भी आइडिया नहीं था कि मैं आपका मजाक उड़ाऊं श्रीमान जी। जैसा कि श्रीमान जी ने रिमार्क दिया है कि तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो। I wanted to ask for your forgiveness because when I sneezed, मैं तो आपसे माफ़ी मांगने आया था, क्षमा मांगने आया हूँ, क्योंकि जब मैं छींका तो मैं स्वप्न में भी आपका मजाक उड़ाने का नहीं सोच सकता। फॉरगिवनेस माफ़ी मांगना। How could I dare to such a thing, मैं ऐसा साहस कैसे कर सकता हूँ। To joke would be to show to respect for person, मजाक करना दूसरों के प्रति आदर नहीं करना है। तो वो ऐसा समझा रहा था जनरल को। जनरल को बहुत तेज गुस्सा आ जाता है और जनरल कहते हैं, get out, roared the general, बाहर निकलो। जनरल दहाड़ा, गुस्से से गुर्राया। Suddenly quaking and growing red in the face, और जनरल का जो चेहरा था वह गुस्से से लाल हो गया। क्वेकिंग गुर्राना, रोएड दहाड़ना। What whispered Chervyakov, Chervyakov चौंक गया एकदम से। क्या? उसने धीरे से कहा। He was horrified, वह बहुत ज़्यादा डर गया। To see the general so angry, general को इतने ज़्यादा गुस्से में देखकर।
And last paragraph. Something seemed to break inside Serviakov. He stumbled through the door and out into the street. He could not see or hear a thing, and he crawled along the pavement. He walked some mechanically, and when he reached there, he lay down on a sofa without taking off his uniform and died. Serviakov seemed, मतलब उसे ऐसा महसूस हो रहा था कि उसके अंदर कुछ टूट गया है। He stumbled through the door, वह दरवाजे तक पहुँचने में लड़खड़ाया, स्टम्बल लड़खड़ाना। आउट इनटू the street, और बाहर गली में आ चुका था। He could not see or hear a thing, वह कुछ भी देख और सुन नहीं पा रहा था। And he crawled along the pavement, और वह पैदल घर गया। He crawled along the pavement. He walked home mechanically, और एक मशीन की तरह वह घर पहुँचा, मतलब रास्ते में क्या घटना हुई उसे कुछ भी मालूम नहीं था। And when he reached there, और जब वह वहाँ पहुँचा, मतलब घर पर पहुँचा, पैदल घर आया, जब वह वहाँ पहुँचा। And when he reached there he lay down, तो वह लेट गया, ऑन ए सोफा, सोफा पर, विदाउट टेकिंग ऑफ, बिना यूनिफॉर्म चेंज किए बिना, एंड डाइड, और मर गया। तो उसकी चिंता इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि उसकी मृत्यु हो गई। तो इस स्टोरी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें छोटी-छोटी बातों पर टेंशन नहीं करना चाहिए, इतना ज़्यादा सोचना नहीं चाहिए। क्वेश्चन आंसर, इसके थ्री क्वेश्चन आंसर, अ, बहुत इम्पोर्टेंट हैं, बहुत छोटे हैं। देखते हैं first question, who was Serviakov? First question, Serviakov कौन था? तो कौन था? फर्स्ट लाइन में ही, चैप्टर की फर्स्ट लाइन में ही इसका आंसर लिखा हुआ है। Serviakov was a minor official. What was Chervyakov doing in the opera house? First paragraph में सेकंड लाइन में ही इसका है कि सर्वियाकॉफ ओपेरा हाउस में क्या करने गया था। तो क्या करने गया था? He was watching a famous opera. What happened in the opera house? तो फर्स्ट पैराग्राफ की लास्ट लाइन में ही इसका आंसर है। ओपेरा हाउस में क्या हुआ था? सर्वियाकॉफ Sneeze, सर्वियाकॉफ ने छींक दिया था या उसे छींक आई थी। Why did Chervyakov feel ashamed? Chervyakov को शर्म क्यों आई थी? असेम्ड मतलब शर्मिंदा होना, शर्मिंदा वह क्यों हुआ था? तो क्यों हुआ था? तो सेकंड पैराग्राफ में ही इसका आंसर है। He felt ashamed because he sneezed on an old man's head sitting in front of him. उसे शर्म आई क्योंकि वह उसके सामने बैठे एक बूढ़े आदमी पर उसने छींक दिया था।
Who was the person on whom Chervyakov sneezed? वह आदमी कौन था जिस पर चेरवियाकोव ने छींका था? तो वह कौन था? तो सेकंड पैराग्राफ की लास्ट लाइन में इसका आंसर है। He was General Bryzgalov of Department of Highways. वह मुख्य सड़कों के विभाग का जनरल ब्रिजालोव था। What did Chervyakov think after sneezing? Chervyakov ने छींकने के बाद क्या सोचा? तो क्या सोचा कि भाई मेरा चीफ तो नहीं है, लेकिन मुझे उससे क्षमा मांगनी चाहिए। थर्ड पैराग्राफ में इसका आंसर है। What did Chervyakov wife advise him? उसकी पत्नी ने उसको क्या सलाह दी थी? तो उसकी पत्नी ने क्या कहा था कि वह जाकर उससे क्षमा मांगे और जब वह यह समझेगा कि उसे समाज में व्यवहार करना नहीं आता। तो ये आंसर आपको नेक्स्ट पेज पर थर्ड पैराग्राफ में मिल जाएगा। मीन्स इस स्टोरी के सभी शॉर्ट आंसर आपको बुक में मिल जाएंगे। लॉन्ग आंसर देखते हैं। Answer the following question three और फोर सेंटेंसेस। लॉन्ग आंसर है। How did Chervyakov apologize in the office? How did the general react? Chervyakov ने कार्यालय में कैसे क्षमा मांगी? जनरल ने क्या प्रतिक्रिया दी? इसका आंसर भी आपको सेकंड पेज पर मिल जाएगा, जो स्टोरी का सेकंड पेज है उसमें। तो चेरवियाकोव जनरल के ऑफिस गया था, वह निवेदनकर्ताओं से बात करने में व्यस्त था और जब बाद में जनरल ने उसे देखा तो चेरवियाकोव ने उससे माफ़ी मांगी। जनरल को गुस्सा आ गया और वह बोला कि वह यह सब बकवास है। तो उसका रिएक्शन बहुत ही गुस्से वाला था जनरल का। Why did Chervyakov die? Chervyakov क्यों मर गया? क्यों मर गया था चेरवियाकोव? क्योंकि वह बार बार उससे माफ़ी मांग रहा था। जनरल चिढ़ गया और जैसे ही जनरल ने उसे गुस्से से बाहर जाने को कहा तो उसको बहुत बड़ा सदमा लग गया। Write down some traits of Chervyakov character in your words. तो चेरवियाकोव के चरित्र के बारे में हमें लिखना है थ्री और फोर सेंटेंसेस में। तो उसका चरित्र कैसा था? एक कॉमन व्यक्ति था, लेकिन वह मूर्ख था। वह छोटी छोटी बात की बहुत चिंता करता था। एक बार जनरल ने उसे माफ़ कर दिया, परंतु वह बार बार जनरल के पास गया, बार बार माफ़ी मांगी और बहुत ज़्यादा वह कैसा था? सस्पेक्टेड, शंकालु व्यक्ति था और एक डरपोक व्यक्ति था और बहुत ज़्यादा टेंशन वाला व्यक्ति था, मूर्ख व्यक्ति था। I hope ये चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा और इससे जो हमें शिक्षा मिलती है उसको आपको ज़रूर ध्यान रखना है कि हमें छोटी छोटी बातों से चिंता नहीं करना है, हेडेक नहीं लेना है और अपना काम ईमानदारी से करना है। Okay, thank you very much.